हजरत गंज इलाके में मंगलवार की शाम को एक पुरानी बिल्डिंग गिर गई आशम का यह लगाया जा रहा है कि भूकम के जटके के असर से यह हाथसा हुआ है कई लोग मलवे में दबे हुए हैं राहत बचाफ कार्य किया जा रहा है मुख्यमंत्री योगी अधिक्तिनात ने अधिकारियों को मौके पर पहुँच कर राहत बचाफ कार्य कराये जाने के निर्देश दिये प्रारम भिक जानकारी के मुताबिक यहा हाथसा हजरत गंज के वजीर हसन रोड का है यहाँ पर अलाया अपार्टमेंट के नाम से पुरानी बिल्डिंग बनी हुई है जो आज गिर गई मलवे में कुछ परिवार के दबे होने की जानकारी पर स्थानिय लोगो राहत बचाफ कार्य में जुट गई सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलीस भी बचाफ कार्य में जुट गई है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात ने पुरानी बिल्डिंग गिरने का संग्यान लेते हुए घायनों को ततकाल अस्पतार पहुँचा कर जिला प्रशासन के अधिकारियों को उनके समुचित उपचार के निर्देश दिये हैं इसके साथ ही जिला अधिकारी और पुलीस के वरिष्ट अधिकारियों के साथ साथ SDRF, NDRF की टीमों को मौके पर जाकर राहत कार्य पर कराने के निर्देश दिये हैं इसके साथ कई अस्पतानों को अलर्ट रहने के निर्देश दिये मुख्यमंद्री ने साथ ही घायनों के शीग्र स्वस्थ होने की भी कामना की है इस दियारेफ की टीम है और इस दियारेफ की टीम वह बागती हुई नजर आ लिया है जो अंदर लोग तबे है क्योंकि बड़ी संख्या में आक्रा बताया जा रहा है कि इस मन्वे में लोग अखे वही है पार्टमेंट था, जिसमें पनिवार रहता था आज ने लेख दो कर दो कम पाईला बहुत तेर जाश कर्णे नजर अथ तेर अब दे अब दे याज़ ने जाने से निकाला गिया है जैशन के जन्ये हैं कि अधियारेफ की टीम है और इंधियारेफ की टीम को बागती हुई नदर आ लिया है जो अंदर लोग तबे है क्योंकि बड़ी संख्या में आक्रा बताया जा रहा है कि इस मंदे में लोग अधिया यह एक भी नपार्टमेंट ता जिसमें पनिवार रहता था आज